ओम वंदे गौ मातरम मित्रों, YouTube channel स्वास्थ्य रक्षा से मैं हूं प्रभा, आप सबका स्वागत है। आज का विषय है उच्च रक्तचाप, high blood pressure. High blood pressure का आगे रूप क्या जाता है मित्रों, हम सब जानते हैं। तो यदि इसको यहीं रोका जाए तो आसान होगा। अब इसके लिए हमें कारण क्या होता है पहले वो भी जान लेते हैं थोड़े से, बाकी कारण आपको पता है, खान पान वगैरह आपको वो पता है, पर इसमें सबसे जो इसका बड़ा कारण है उच्च रक्तचाप का, वो है आपकी विचार, आपकी सोच। यदि आपकी सोच नकारात्मक है तो बहुत जल्दी इस चीज में बढ़ावा हो जाएगा, आपका ब्लड प्रेशर जल्दी बढ़ेगा। क्योंकि नकारात्मक व्यक्ति हमेशा जो नहीं होने वाला है या जिससे वो डरता है वही सोचता है, और डर में अपने आप धड़कन बढ़ जाती है। तो धड़कन बढ़ती है तो उससे जब नियंत्रित नहीं होती। और दूसरी बात, आजकल अधिकांश सांस नाक से नहीं चल के मुंह से चलती है। मुंह से जो जाता है वो फेफड़ों में नहीं जाता मित्रों, पेट में जाता है। और हृदय आपका फेफड़ों के मध्य कहीं छोटा सा यंत्र होता है। तो सबसे पहला काम करें कि नाक से सांस चले, इसका इंतजाम करें। उसके लिए नाक में नस्य कैसे डालना है मैंने आगे वीडियो में बताया, आप उसको देख लीजिए। उसके बाद आपको क्या करना है, पानी पीना है। कोई भी चीज गाढ़ी होने का एक कारण होता है, उसमें पानी की कमी होना। पानी यदि कम है तो कोई भी चीज गाढ़ी हो जाती है मित्रों, वो खून भी हो सकता है, मल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। इसलिए सबसे पहला काम आप पानी बढ़ाइए। पानी कैसे पीना, कितना पीना, उसके लिए मैंने आगे दो वीडियो बना रखे हैं, वो आप देख लीजिए। उसके बाद आते हैं हम थोड़ा सा प्राणायाम करें तो उसमें आपको राहत मिलेगी। उसके लिए सबसे पहले सीधा कैसे बैठे वो वीडियो देख लीजिए। उसके बाद सांस कैसे सामान्य चले, एकदम सामान्य सांस, नाक में नस्य डालेंगे, पानी पियेंगे तो आपकी सांस अपने आप धीरे धीरे सामान्य आ जाएगी। सामान्य सांस चलने दीजिए, फिर उसके बाद उस पर धीरे धीरे anulomvilom करिए। अभी kapalbhati के लिए थोड़ा रुक जाएं, kapalbhati करने की जल्दबाजी ना करें। kapalbhati जब आप थोड़ा रिलैक्स हो जाएं, थोड़ा ठीक हो जाएं, उसके बाद आप कर सकते हैं। उससे पहले आप क्या करेंगे, हम इसको हाथ में चेक करेंगे मित्रों कि ये कहाँ है। आपका हार्ट का पॉइंट मैंने जैसा कि बताया था, ये जो लाइन है, ये जो लाइन जा रही है, इसके अंदर ये फेफड़ों का पॉइंट है, यहाँ पे ये फेफड़े हैं, तो फेफड़ों के मध्य कहीं हार्ट है, तो आपको अपना हार्ट करीब इधर मिलेगा, आपका हृदय आपको इस जगह पे मिलेगा। इस जगह को आप दबाइए, आप ऐसे ऐसे जब दबाएंगे ना तो वहां दर्द होगा। दर्द होता है, कई बार दर्द नहीं भी होता है। यदि आप ब्लड प्रेशर की दवा खा रहे हैं तो आपको दर्द महसूस नहीं होगा, पर कोई बात नहीं, फिर भी आप उसको थोड़ा थोड़ा ऐसे दबा दीजिए। आप ऐसे नहीं दबा पा रहे हैं, आप ऐसे पेन का सहारा लेके आप दबा सकते हैं। यदि आपको ऐसे भी ना करते बने तो आप एक चीज का और सहारा ले सकते हैं। मैं आपको जो तरीके बता रही हूँ मित्रों, आप घर में तैयार कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं, मकई का अंदर का भुट्टे के दाने मैंने निकाल लिए हैं, उसके बीच का हिस्सा है। आप इसको पकड़ के हाथ में ऐसे ऐसे रगड़ भी सकते हैं। जहां वो पॉइंट है आप ऐसे ऐसे उसको रगड़ लीजिए, धीरे धीरे आप ऐसे ऐसे रगड़ लीजिए। दोनों हाथ के पॉइंट आपके साथ में दबेंगे, आप ऐसे ऐसे रगड़िए, आपको अच्छा लगेगा। आपके फेफड़े भी आपको चलते दिखे समझ में आएंगे कि हाँ सांस मेरी अच्छे से चलने लग गई है। आप ये पूरा दबा दीजिए, ये पूरे में आप ऐसे दोनों हाथ से लेकर आप आराम से ऐसे ऐसे कर सकते हैं, इससे आपको आराम मिलेगा। उसके बाद आप अपने हृदय के पॉइंट को, यदि ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है तो आप उसको नीला colour कर दीजिए। इस तरीके से आप हृदय के पॉइंट को ये नीला रंग दे दीजिए। उसके अलावा आप मिनी पॉइंट और होते हैं, थोड़ा सर को भी शांत करने के लिए हम ये नीला रंग यहाँ भी दे देंगे। और एक मिनी पॉइंट आता है उसके हिसाब से हम थोड़ा सा ये 2 पॉइंट नीले और कर देंगे मित्रों। ये हम जब करेंगे तो इससे आपका ब्लड प्रेशर जो बढ़ा हुआ है वो थोड़ा नियंत्रण में आने की शुरुआत हो जाएगी मित्रों। पर यह पूर्णतः समाधान नहीं है, जब तक पानी नहीं बढ़ाएंगे समाधान नहीं होगा। उसके अलावा आप दूधी का रस पी सकते हैं, लौकी का रस, आंवले का रस, एलोवेरा का रस, आप सब मिला के भी आप ले सकते हैं। पतंजलि का तैयार भी आता है, आप वहां से भी ला सकते हैं मित्रों। तो आप और बादाम रोगन नाक में डालें, ये आंवला, एलोवेरा और लौकी का जूस पिए, इससे आपको काफी आराम मिलेगा मित्रों। पर जब तक पानी नहीं बढ़ाएंगे अधिक लाभ नहीं मिलेगा। पानी है वो हर समस्या का इकलौता समाधान होता है। सिर्फ किडनी पेशेंट को हम नहीं कह सकते कि आप पानी पीजिए, अन्यथा बाकी कोई भी बीमारी में आप यदि वजन अनुसार पानी पीते हैं तो वो आपको बहुत अच्छा और बहुत सही रिजल्ट देगा, बहुत सही परिणाम देगा मित्रों। तो पानी बढ़ाइए, नाक से सांस चले, पहला काम पानी बढ़ाइए, दूसरा काम नाक से सांस चले इसका इंतजाम करिए। तीसरी बात है कि आप सीधा बैठना शुरू करिए। जब आप ऐसे बैठते हैं ये सब दब जाता है मित्रों, आपके फेफड़ों में आप सांस भर नहीं पाते हैं। इसलिए प्रयास करिए सीधा बैठना। कैसे मैंने बताया, आप सहारा लेके बैठिए, आप कैसे भी बैठिए, पर प्रयास करिए कि मैं सीधा बैठूं। इससे आपको बहुत जल्दी और बहुत अधिक राहत मिलेगी मित्रों। ये बहुत छोटे छोटे घर में आप कर सकते हैं ऐसे उपाय हैं मित्रों। इन उपायों को करके ही आप हार्ट अटैक से बच सकते हैं। यदि आप इतना ध्यान देते हैं आपको समस्या अधिक नहीं आएगी। और उसके अलावा एक पॉइंट और है मित्रों, बाएं हाथ में इधर भी आप ये दबा सकते हैं, ये इस हिस्से को आप दबाएंगे, ये भी आपका हार्ट का पॉइंट मिलेगा आपको। एक हिस्सा यहाँ भी दबाएं, यहाँ आप दबाएंगे, यहाँ कोई रंग वगैरह नहीं लगाएंगे, आप यहाँ खाली दबा दीजिए थोड़ा इस तरीके से। और यदि आपको लग रहा है कि गैस बढ़ रही है, उसकी वजह से मुझे कुछ तकलीफ हो रही है, तो तुरंत आप मुद्रा लगाइए। इसको अपान मुद्रा कहते हैं और उससे पहले उसके साथ वायु मुद्रा भी लेनी है आपको। यह है वायु मुद्रा। वायु मुद्रा जोड़ों के दर्द के लिए मैंने बताई थी मित्रों। ये जो पहली उंगली अंगूठे के मूल में लगानी है और ये बीच की दो उंगलियां अंगूठे को टच करनी है। ऐसे ही दूसरे हाथ में भी आपको मुद्रा लगा लेनी है। आप ये मुद्रा जब लगाएंगे, हथेली या आपकी कलाई घुटने पे आएगी। आप इस तरह बैठ के कोई भी अभ्यास करेंगे, ये आपको बहुत अच्छा परिणाम देगा मित्रों। ये आप आधा घंटा पौना घंटा कर सकते हैं। इकट्ठा करें तो अच्छा परिणाम, ज्यादा अच्छा परिणाम आएगा। टुकड़ों में करेंगे तो भी परिणाम तो आएगा, पर टुकड़ों में करें तो कम से कम एक बार 15 मिनट तो करें। 15 से 20 मिनट यदि आप एक बार करते हैं इसको तो, और ऐसा दिन में 2-3 बार करते हैं, आपको बहुत जल्दी राहत देगा मित्रों ये। और ये आपका पेट साफ होने में सबसे अधिक मदद करेगा। और आप क्या करें, आप पेट साफ होने के लिए चूर्ण आदि ना खाएं। पेट साफ होने के लिए आप आंवला, एलोवेरा, लौकी और पानी बढ़ाएं। ये जूस आपको पीने हैं। उसके अलावा लौकी का पानी आपको अधिक पीना, पानी वजन के हिसाब से आपको पीना। आंवला, एलोवेरा और लौकी का रस ये आप सुबह लें, खाली पेट लें, अधिक अच्छा रहेगा। और राजीव भाई एक दवा और बताते थे, वो है एकोनाइट 200 mg या 1000। एकोनाइट ये आप दवा अपने घर में रखिए। कभी भी लगता है कि हार्ट अटैक जैसा हो रहा है, जीभ पे एक बूंद डालिए, जीभ पर एक बूंद डालनी है। उसके बाद करीब आधे घंटे बाद वापस एक दो बूंद डाल लीजिए। ऐसे आधे आधे घंटे में दिन 3-4 बार डालिए। जब आपको लग रहा है कि मुझे अटैक जैसा आ रहा है, ये दवा अपने घर में अवश्य रखिए मित्रों, ये आपके बहुत काम की है, ये आपको हार्ट अटैक से बचा सकती है। और दूसरी बात है कि इंतजाम इस बात का रखिए कि नाक से ही सांस चले। दिन में 3 बार आप नाक में बादाम रोगन डालिए और जब भी लग रहा है कि मुंह से सांस लेनी पड़ रही है, थोड़ा सा लेके नाक में ऐसे लगा लीजिए, क्योंकि ये बात मैंने आपको उस वीडियो में बताई है कि आपको लगातार नाक से ही सांस लेनी है, मुंह से सांस बिल्कुल ना चले। इस बात का ध्यान सिर्फ और सिर्फ आप रख सकते हैं, आपका ध्यान कोई और नहीं रख सकता जितना आप रख सकते हैं। तो अपना ख्याल खुद रखिए। मेरे हर वीडियो का मकसद यही है कि हम अपना ध्यान स्वयं रख सकें, हमें किसी चीज पर निर्भर ना होना पड़े, हम अपना इलाज स्वयं कर सकें। तो ये अंक आपको कैसा लगा मित्रों, मुझे अवश्य बताइए। आपके सुझाव, आपकी सलाह और आपकी समस्याएं सब आमंत्रित हैं मित्रों। मैं सब पर काम करूंगी। आपको जितनी चीजें चाहिए, मुझसे जितनी उम्मीदें हैं, मैं उन पर खरा उतरने की पूरी कोशिश करूंगी मित्रों। मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब जरूर करिए चैनल को। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी दबाइए। 9699791724 पर आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। वंदे मातरम।